हेलो स्टूडेंट्स, आज हम आपसे बात करने वाले हैं Bihar combined entrance competitive examination board, जिसे हम लोग कहते हैं BCECEB के नाम से जानते हैं। तो आइए हम आज बात करेंगे 2022 की तैयारी आप कैसे करेंगे। यदि आप Bihar combined entrance competitive examination board की तैयारी कर रहे हैं, BCEC की यदि आप तैयारी कर रहे हैं तो आप कैसे तैयारी करेंगे। तो स्टूडेंट्स, आज हम इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं कि आपके जो Syllabus है वो क्या होगा, कौन-कौन से बच्चे इसके लिए एलिजिबल हैं, एज क्या होनी चाहिए, कौन-कौन से सेंटर होंगे, आपको कौन-कौन से कॉलेजेस मिलेंगे। मतलब आपको BCECEB के बारे में टोटल जानकारी हम देने वाले हैं, किस प्रकार से आपका पेपर पैटर्न होगा, आप जो पुराने वीडियो हैं वो कैसे डाउनलोड करेंगे, बिल्कुल ए टू जेड हम आपको सारी चीजें बताएंगे। मैं हूं Ramakant Patel और आप देख रहे हैं science zone academy Chhindwara. यदि आप पहली बार हमारे चैनल पर आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको एग्रीकल्चर से रिगार्डिंग सारी जानकारी सबसे पहले और सबसे सटीक जानकारी आपको मिले। तो आइए बात करेंगे सबसे पहले कि आपका जो पेपर होने वाला है वो कौन-कौन से सब्जेक्ट वाले स्टूडेंट इसे इसके लिए अपेयर हो सकते हैं, कौन-कौन से बच्चे इसे दे सकते हैं। तो स्टूडेंट्स, यदि आप मैथ्स से हैं, यदि आप क्या है आपका सब्जेक्ट क्या है, मैथ्स रहा है, ठीक है, ट्वेल्थ में इलेवन ट्वेल्थ में यदि आपका मैथ्स रहा तो आप फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स देंगे, मतलब आपको तीन सब्जेक्ट पढ़ना होगा। मतलब आपका पेपर कितने नंबर का आ जाएगा, 1200 नंबर का आपका पेपर होगा। एक क्वेश्चन सॉल्व करने के लिए आपको मतलब एक क्वेश्चन जो होगा वो 4 नंबर का होगा, मतलब आपको सारे सब्जेक्ट से 100-100 क्वेश्चन मिलेंगे, 100-100 क्वेश्चन मिलेंगे, मतलब आपको टोटल 300 क्वेश्चन सॉल्व करना पड़ेगा, ठीक है। एक 100 क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए आपको 1.5 घंटे का समय मिलेगा, 1.5 घंटे यहाँ पर 3 और यहाँ पर 1.5 घंटे, मतलब 4.5 घंटे का आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, समय मिलेगा। यदि आपका सब्जेक्ट बायो है, यदि आपका सब्जेक्ट बायो है तो आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स ना छोड़, मैथ्स नहीं पढ़ेंगे आप, फिर बायोलॉजी देंगे तो भी आपका यहाँ पर 100 नंबर का ये, 100 नंबर का ये, और यहाँ पर क्या हो जाएगा आपका 100 नंबर की बायोलॉजी हो जाएगी। इसका पेपर भी आपको 1200 नंबर का होगा, इसका भी paper pattern same as it is होगा, ठीक है। टाइम भी आपको वही दिया जाएगा, पेपर आपके एक ही दिन में हो जाएंगे, ठीक है। रुक रुक कर टाइमिंग क्या है उसकी आ, सेट की गई है, वो भी हम आपको वीडियो में आगे बताएंगे। यदि आप एग्रीकल्चर के हैं तो एग्रीकल्चर का पेपर भी आपको 1200 नंबर का होगा। एग्रीकल्चर वाले बच्चों के लिए एक खास बात क्या है कि वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स, बायोलॉजी इनमें से कोई दो सब्जेक्ट को सिलेक्ट कर सकते हैं। यदि आप फिजिक्स केमिस्ट्री से दे रहे हैं तो आपका क्या हो जाएगा, पीसीए हो जाएगा, फिजिक्स केमिस्ट्री और एग्रीकल्चर। यदि आपको फिजिक्स केमिस्ट्री से नहीं दे सकता तो आप क्या दे सकते हैं, पी, ठीक है, बी सी से दे सकते हैं, फिजिक्स बायोलॉजी और एग्रीकल्चर से दे सकते हैं, फिजिक्स बायोलॉजी एग्रीकल्चर, ठीक है। एग्रीकल्चर कॉमन रहेगा, आप उनके साथ में किसी भी सब्जेक्ट को क्या कर सकते हैं, यहाँ से ले सकते हैं। खास बात इसकी ये हो जाती है। क्लियर हो गया, आगे जानकारी देखते हैं क्या होगा, ठीक है। तो ये आपके यहाँ पे कॉम्बिनेशन बनेंगे, मैथ्स वाले फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स देंगे, बायोलॉजी वाले फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी से पेपर देंगे, पीसीएमबी वाले फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स बायोलॉजी से दे सकते हैं। ये खास बात क्या है, जिनने एडिशनल लिया हुआ है, मतलब जिनका ट्वेल्थ में एडिशनल मैथ्स बायो रहा होगा वो चारों से दे सकते हैं, और उसके बाद में सिलेक्शन होने के बाद में वो डिसाइड कर सकते हैं कि उन्हें किस फील्ड में आगे जाना है।
सीबीए मतलब केमिस्ट्री, बायोलॉजी, एग्रीकल्चर से भी आप पेपर दे सकते हैं। एग्रीकल्चर वालों के लिए बेनिफिट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। यदि हम बात करेंगे तो आपका जो पेपर पैटर्न है मैंने वो आपको बता चुका हूँ, कितने नंबर का पेपर पैटर्न है आपने देख चुके हैं। इसके बाद में यदि हम बात करेंगे आपको टोटल जो क्वेश्चन आएंगे वो तीन सौ आएंगे, तीन सौ क्वेश्चन आएंगे। एक क्वेश्चन कितने नंबर का, चार नंबर का, मतलब चार तिया बारह सौ नंबर का आपका क्या हो गया यहाँ पर पेपर हो गया, जिसमें फिजिक्स केमिस्ट्री की यदि आएंगे सौ सौ नंबर के सारे सब्जेक्ट रहेंगे। एग्रीकल्चर भी है तो यहाँ पर आपका मैथ्स बायोलॉजी सौ नंबर का होगा, या तो मैथ्स या तो बायोलॉजी जिससे आप हैं, ठीक है। एग्रीकल्चर भी दी है तो आप यहाँ पर एजी भी लिख सकते हैं, एग्रीकल्चर भी आपका सौ नंबर का होगा। एक क्वेश्चन सही करने पर चार नंबर मिलेंगे, टोटल बारह सौ नंबर का पेपर होगा। नेगेटिव मार्किंग है, एक क्वेश्चन यदि आप गलत करते हैं तो आपके माइनस वन मार्क्स क्या हो जाएंगे, कट जाएंगे। पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में आएगा। टाइम आपको साढ़े चार घंटे का मिलेगा। एक पेपर सॉल्व करने के लिए आपको डेढ़ घंटे का समय यहाँ पर मिलने वाला है, डेढ़ घंटे का समय आपको यहाँ पर मिलने वाला है। अब आइए देखते हैं ऑफिशियल वेबसाइट पर जो आपकी पीडीएफ डली हुई है उसमें क्या सिलेबस है, क्या पैटर्न है, सारी जानकारी बिल्कुल ए टू जेड देखते हैं। तो स्टूडेंट्स यदि हम बात कर स्टूडेंट्स यदि हम बात करें आपके सिलेबस की, तो आपका जो सिलेबस होगा उसमें फिजिक्स में आपको क्या क्या चैप्टर आने वाले हैं, तो फिजिकल वर्ल्ड एंड मेजरमेंट से आपको चैप्टर आने वाला है। तो इसमें क्या होगा, आपको भौतिक मापन से क्वेश्चन आएंगे, आपको यहाँ पर काइनेटिक्स से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, मतलब आपको ग्राफ वगैरह क्वेश्चन आएंगे, वेलोसिटी वगैरह आएगी, ठीक है। लॉ ऑफ मोशन, गति के नियम आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। वर्क एनर्जी पावर मिलेगा, मतलब आपको कार्य ऊर्जा एवं शक्ति देखने को मिलेगा, ठीक है, जो आपके नॉर्मल एग्रीकल्चर में रहती है फिजिक्स में। Motion of system, particle and the rigid body आपको देखने को मिलेगी, जड़त्व के नियम वगैरह आपको पढ़ने को मिलेंगे। आपको यहाँ पर गुरुत्वाकर्षण पढ़ने को मिलेगा, प्रॉपर्टीज ऑफ बल्क मैटर देखने को मिलेगा आपको यहाँ पर, ठीक है, जिसमें आपको हुक का नियम पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, बल्क मॉड्यू ठीक है, मॉड्यूलस पढ़ना पड़ेगा आपको। तो ये आपके चैप्टर रहेंगे। आपका हीट एंड थर्मोडायनामिक आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, ऊष्मा एवं गतिकी का जो नियम है, behaviour of the perfect gas and kinetic theory आपको गति ऊर्जा देखने को मिलेंगे, ठीक है, ऑक्सिलेशन एंड द वेव्स मिलेंगे, तरंग दैर्ध्य वगैरह आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, इलेक्ट्रोस्टैटिक्स आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, वेव तरंगों से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कूलाम्स लॉ वगैरह आपको पढ़ने को मिलेंगे, इलेक्ट्रिक फील्ड विद्युत क्षेत्र वगैरह देखने को मिलेगा, विद्युत तीव्रता देखने को मिलेगी आपको यहाँ पर। तो ये आपका सिलेबस रहेगा। करंट इलेक्ट्रिसिटी आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर, ठीक है, करंट से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे आपको। फिर उसके बाद में ओम्स लॉ वगैरह, चार्ल्स लॉ वगैरह आपको देखने को मिलेंगे यहाँ पर। Magnetic effect of current and magnetism देखने को मिलेगा आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपको पूरे बायो-सावर्ट नियम देखने को मिलेंगे, ठीक है, आपको एम्पियर लॉ देखने को मिलेगा। उसके बाद में इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन मिलेगा आपको देखने को, ठीक है, तो इंडक्शन से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। अल्टरनेटिव करंट्स देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है, तरंग दैर्ध्य गति के नियम मिलेंगे आपको। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स देखने को मिलेंगी आपको, ठीक है, विद्युत चुंबकीय क्षेत्र वगैरह देखने को मिलेंगे। ऑप्टिक्स से आपको क्वेश्चन आएंगे, प्रकाश वगैरह से, ठीक है, लेंस वगैरह आपको देखने को मिलेंगे। Dual nature of matter and radiation देखने को मिलेगा आपको, ठीक है, ड्यूल मैटर ऑफ, तो आपको प्रकाश की द्वैत प्रकृति देखने को मिलेंगी। एटम एंड न्यूक्लियस मिलेगा, आ, आपको परमाणु और उसकी त्रिज्या देखने को मिलेगी। इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस से आपको क्वेश्चन आएंगे, मतलब जो आपके विद्युत डिवाइस जो होती हैं उसमें आपको क्वेश्चन आएंगे, एलईडी से क्वेश्चन आएंगे, और गेट, नॉर गेट, ठीक है, एनएडी गेट, ये सब आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। कम्युनिकेशन सिस्टम से देखने को मिलेगा आपको, संचार से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आपको, ठीक है, इसमें आपको सिग्नल्स वगैरह पढ़ना पड़ेगा, ठीक है, ये आपको देखने को मिलेंगे। अब केमिस्ट्री की यदि हम बात कर लें तो some basic concept of chemistry, आपको नॉर्मल केमिस्ट्री के बारे में जानना पड़ेगा कि एटम क्या होता है, मॉलिक्यूल क्या होता है, परमाणु, अणु वगैरह, यहाँ से क्वेश्चन आएंगे आपको। स्ट्रक्चर ऑफ एटम, परमाणु की संरचना आएगी, परमाणु कैसा होता है, इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन क्या होते हैं, ठीक है, आपको हुंड्स नियम, ठीक है, आपको अफवाह नियम, ये देखने को मिलेंगे। Classification of elements and proper, ठीक है, पीरियोडिसिटी इन प्रॉपर्टीज आपको देखने को मिलेंगे, मतलब आपको एलिमेंट्स के classification, S block, P block, D block, atomic radius क्या होती है वो देखने को मिलेंगे। Chemical bonding and the molecular structure, आपको यहाँ पर परमाणु क्रमांक देखने को मिलेंगे उसके, ठीक है। उसके बाद में इसका आपको देखने को मिलेगा रासायनिक बंध आपको देखने को मिलेंगे, ठीक है, उनके स्ट्रक्चर देखने को मिलेंगे। स्टेट ऑफ मैटर, पदार्थ की आपको प्रकृति देखने को मिलेंगी, ठीक है, गैसेस के नियम देखने को मिलेंगे। फिर आपको थर्मोडायनेमिक्स देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है, थर्मोडायनेमिक्स देखने को मिलेगा। उसके बाद में आपको इक्विलिब्रियम देखने को मिलेगा, ठीक है, इक्विलिब्रियम आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में आपको रेडॉक्स रिएक्शन देखने को मिलेगी, रेडॉक्स अभिक्रियाएं। हाइड्रोजन से क्वेश्चन आएंगे आपको, हाइड्रोजन क्या होता है, उसकी पोजीशन, आइसोटोप क्या होते हैं, आइसोबार क्या होते हैं, ठीक है। यहाँ पर आपको जो हेस लॉ देखने को मिलेगा, ठीक है, फर्स्ट आपको ऊष्मागति का नियम देखने को मिलेगा, ठीक है, याद रखेंगे आप लोग। उसके बाद में आपको यहाँ पर एस ब्लॉक देखिए, एस ब्लॉक है, आपको एस ब्लॉक से क्वेश्चन आएंगे, पी ब्लॉक से आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, हाइड्रोकार्बन से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन क्या होते हैं, ठीक है, एल्केन, एल्कीन, एल्काइन क्या होते हैं, आइसोमर क्या होते हैं, वो आपको देखने को मिलेगा यहाँ पर, ठीक है। ये सारे चीजों के आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, बिल्कुल आपको डिटेल में बता रहे हैं, हिंदी में भी आप नोट करते हुए चलते जाइए। इन्वायरमेंटल केमिस्ट्री आपको, ठीक है, वातावरणीय रसायन देखने को मिलेगा, ठीक है, ये देखने को मिलेगा। सॉल्यूशन आपको विलयन देखने को मिलेगा, इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री आपको देखने को मिलेगी यहाँ पर, ठीक है, विद्युत रसायन देखने को मिलेगा। फिर आपको यहाँ पर क्या देखने को मिलेगा, सरफेस केमिस्ट्री आपको देखने को मिलेगी, केमिकल काइनेटिक, ठीक है, आपको गतिज ऊर्जा देखने को मिलेगी, गतिक रसायन आपको। फिर यहाँ पर पी ब्लॉक देखने को मिलेगा, डी ब्लॉक आपके पेपर में आएगा आपको, ठीक है, लैंथेनाइट एक्टिनाइट क्या होते हैं, ठीक है, तो आपको पूरी Periodic Table पढ़ना पड़ेगी, मेंडलीफ की आवर्त सारणी जिसे कहते हैं, halo alkanes and halo arenes आपको देखने को मिलेगा, अल्कोहल, फिनॉल और इथर आपको पेपर में देखने को मिलेगा।
Aldehyde, ketone and carboxylic acid आपको देखने को मिलेगा, ऑर्गेनिक कंपाउंड कंटेनिंग नाइट्रोजन देखने को मिलेंगे आपको यहाँ पर, ठीक है। बायोमोलिक्यूल देखने को मिलेगा आपको, पॉलीमर देखने को मिलेगा कि भाई पॉलीमर कैसे होते हैं, डीएनए आरएनए पढ़ना पड़ेगा आपको यहाँ पर, नायलॉन पढ़ना पड़ेगा, जैसे आपके जो, ठीक है, आ, कपड़े आते हैं नायलॉन के आते हैं, जो रस्सियाँ वगैरह बनती है नायलॉन की रस्सियाँ आती हैं, स्टेचुअल जो रस्सियाँ होती है, झूले वगैरह जो आते हैं नायलॉन के, ठीक है, वो सब इसमें ड्रग्स वगैरह पढ़ना पड़ेगा, आपने ड्रग्स पढ़ा हुआ है ट्वेल्थ क्लास में, ठीक है, वो आपको सब यहाँ पर देखने को मिलेंगे। अब इसके बाद यदि हम बात करें इसमें मैथ्स में क्या देखने को मिलेंगे, तो मैथ्स में आपको सेट्स मिलेगा, ठीक है, सेट्स मिलेंगे आपको, रिलेशन फंक्शन देखने को मिलेगा, ट्रिग्नोमेट्री फंक्शन देखने को मिलेंगे आपको, ठीक है। उसके बाद में आपको यहाँ पर क्या मिलेगा, प्रिंसिपल मैथमेटिकल इंडक्शन देखने को मिलेगा, complex number and the quadratic equation मिलेगा, लीनियर इनइक्वलिटीज मिलेंगी आपको, ठीक है, परमेचुअल कॉम्बिनेशन देखने को मिलेगा, बायनोमियल थ्योरी आपको देखने को मिलेगी, सीक्वेंस एंड सीरीज देखने को मिलेगा, ठीक है। उसके बाद में आपको स्ट्रेट लाइन से क्वेश्चन आएंगे, ठीक है, कॉनिक सेक्शन से क्वेश्चन आएंगे, मतलब जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री थी वहां से क्वेश्चन मिलेंगे। फिर आपको लिमिट्स एंड डेरिवेटिव्स देखने को मिलेंगे, मैथमेटिकल रीजनिंग मिलेगी आपको, स्टैटिक्स देखने को मिलेगी आपको, यहाँ पर सांख्यिकी हो गया, प्रोबेबिलिटी प्रायिकता हो गया, रिलेशन एंड फंक्शन हो गया आपका, इनवर्स ट्रिग्नोमेट्रिक फंक्शन हो गया, मैट्रिक्स हो गया आपका, ठीक है, आप व्यू वगैरह, डिटर्मिनेंट्स हो गया आपका, सारणी से क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, कंटिन्यूटी एंड द डिफरेंटिबिलिटी आपको देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन ऑफ द डेरिवेटिव्स देखने को मिलेंगे आपको, इंटीग्रल देखने को मिलेगा, एप्लीकेशन ऑफ द, ठीक है, इंटीग्रल्स मिलेगा, डिफरेंशिएशन इक्वेशन देखने को मिलेगी, वेक्टर देखने को मिलेगा, थ्री डी डायमेंशन आपको देखने को मिलेगा, लीनियर प्रोग्रामिंग देखने को मिलेगी और प्रोबेबिलिटी आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी। वहीं पर बात करें बायोलॉजी में क्या आएगा, तो diversity and the living worlds आपको देखने को मिलेगा, structural organism, animal and the plant देखने को मिलेगा, cell structure and the function देखने को मिलेगा, प्लांट साइकोलॉजी आपको देखने को मिलेगा, ह्यूमन साइकोलॉजी आपको देखने को मिलेगी, सेक्सुअल प्रोपोगेशन आपको देखने को मिलेगा, जेनेटिक्स एंड द एवोल्यूशन आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे। यहाँ पर मेंडल्स लॉ आपको पढ़ना पड़ेगा, ह्यूमन रिप्रोडक्शन सिस्टम पढ़ना पड़ेगा आपको, यहाँ पर body fluid and the circulation पढ़ना पड़ेगा, मतलब सारी चीजें, प्लांट ग्रोथ कैसी होती है, सारी चीजें आपको बिल्कुल डिटेल में आपको देखना पड़ेगा। एंजाइम्स क्या होते हैं वो आपको यहाँ पर देखना पड़ेगा, ठीक है, माइटोसिस मियोसिस सेल्स क्या होते हैं वो पूरे आपकी चीजों यहाँ पर आपको देखना होगा। बायोलॉजी एंड ह्यूमन वेलफेयर देखना पड़ेगा, biotechnology and the its application देखने को मिलेगा, इकोलॉजी एंड एनवायरमेंटल आपको देखने को यहाँ पर मिलेंगे। तो काफी कुछ यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीजें जो आपने प्रीवियस क्लासेस में ऑलरेडी इलेवन ट्वेल्थ में पढ़ी हुई है। यहाँ पर यदि हम एग्रीकल्चर की बात करें तो introductory agriculture and the agro meteorology आपको यहाँ पर देखने को मिलेगा, soils and the medium of plant growth देखने को मिलेगी, प्लांट ब्रीडिंग एंड जेनेटिक्स आपको देखने को मिलेगा, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग आपको देखने को मिलेगी, क्रॉप प्रोडक्शन प्रोटेक्शन आपको देखने को मिलेगा, उसमें आपको पूरी लिविंग थिंग्स पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। उसके बाद में आपका क्रॉप में यदि आपको क्या देखने को मिलेगा, कल्टीवेशन ऑफ क्रॉप्स देखने को मिलेगा, पूरी क्रॉपिंग सिस्टम पढ़ना पड़ेगा कि कौन कौन सी क्रॉप होती है, उनमें कौन कौन से सिस्टम लगते हैं, आपको पूरी पल्सेज, ऑयल, ठीक है। उसके बाद में आपको खाद्यान्न चीज़ें वाली सारी चीज़ें पढ़ना पड़ेगा, पैडी, बीट, आप वीट हो गया, मेज हो गया आपको, ठीक है, चावल, गेहूँ, मक्का, धान, ये सब पढ़ना पड़ेगा आपको। क्रॉपिंग सिस्टम आपको देखना पड़ेगा कौन कौन से क्रॉपिंग सिस्टम लोग करते हैं, ठीक है, खेती में जो समांतर, ठीक है, क्रम से अपनाते हैं, या फिर आप लोग कौन कौन सी किस प्रकार की खेती करते हो, सब देखना पड़ेगा। क्रॉप रोटेशन देखना पड़ेगा, ठीक है। और उसके बाद में आपको सॉइल एंड वाटर, ठीक है, मैनेजमेंट देखना पड़ेगा कि भाई वाटर मैनेजमेंट, ड्रेनेज कैसे करोगे, वो सब देखना पड़ेगा। वीड मैनेजमेंट, खरपतवार का मैनेजमेंट कैसे करोगे आप लोग, ठीक है, ये सारी चीज़ें आपको देखना पड़ेगा। उसके बाद में आपको रिसेंट ट्रेंड एंड एग्रीकल्चर, अभी ट्रेंडिंग में क्या चल रहा है एग्रीकल्चर में, कुछ नए क्वेश्चन बनेंगे। एग्रीकल्चर इकोनॉमिक्स, ये बहुत ही शानदार चीज क्वेश्चन है आपका। बेसिक हॉर्टिकल्चर से क्वेश्चन आएगा, फ्रूट प्रोडक्शन से क्वेश्चन आएगा, वेजिटेबल से क्वेश्चन आएगा आपको, ठीक है, फ्लावर से क्वेश्चन आएगा, मेडिसिन से आएगा, एरोमेटिक प्लांट से आपको देखने को मिलेंगे। और ये उसके टॉपिक है अंदर के, वो भी आप लिखिएगा, यही टॉपिक आएंगे, जैसे रोज, डहलिया, मैरीगोल्ड, ठीक है, ट्यूब रोज, ठीक है, गैलियोडियस, ये सब इन्हीं से क्वेश्चन आएंगे फिर आपके, ठीक है। आपका फ्लावर से क्वेश्चन आएगा आपका। उसके बाद में आपका preservation of fruit and vegetable, कि भाई हम आ, किस तरीके से संरक्षित रखते हैं फ्रूट्स लोग को, तो प्रिजर्वेशन पूछा जाएगा। जैम, जेली, स्क्वैच, ठीक है, केचप, चिप्स, पिकल, पैकिंग, ये सब आपसे पढ़े हुए हैं आपने इलेवन ट्वेल्थ में। एक्सटेंशन एजुकेशन आएगा आपका। तो ये आपके टॉपिक रहेंगे सब्जेक्ट वाइज, ठीक है। तो यहाँ पर आपका सब्जेक्ट वाला जो पूरा टॉपिक है वो यहाँ पर क्या हो जाता है, क्लियर हो जाता है स्टूडेंट्स। यदि हम इसी में आगे की ओर यदि बढ़ें, फटाफट यदि हम आगे की ओर इसमें यदि बढ़ें, तो हमें और इनमें क्या चीज़ें देखना होगा, तो आप इसमें आप कॉलेज भी देख सकते हैं और कौन-कौन इसके लिए एलिजिबल हैं। तो ये कॉलेज की लिस्ट है, ठीक है। इन लोगों को बिहार के इन कॉलेज में एडमिशन मिलेगा। बिहार कृषि विश्वविद्यालय साबौर, ठीक है, मंडल भारती कृषि विश्वविद्यालय आपका सहरसा, ठीक है, बीकेएस कृषि विश्वविद्यालय डुमराव बक्सर में, भोला पासवान शास्त्री कृषि विश्वविद्यालय आपका पूर्णिया, डॉक्टर कलाम कृषि महाविद्यालय अरीबाड़ी, ठीक है, किशनगढ़ किशनगंज में, और नालंदा उद्यान महाविद्यालय, ठीक है, नूर सराय नालंदा में आपको ये देखने को मिलेंगे। यदि आप पशु से करना चाहते हैं तो आपको कहाँ से मिलेगा, संजय गांधी, ठीक है, गव्य तकनीकी संस्थान पटना, और स्नातक के लिए आपका, ठीक है, मत्स्यिकी महाविद्यालय किशनगंज, उसमें ये सीट भी लिखी हुई है, कुल सीटें थर्टी हैं, यहाँ पर सीटें फोर्टी हैं, ये आप सीट भी देख सकते हो कहाँ कितनी सीटें हैं, ठीक है। तो ये सीट है आपकी, टोटल सीट है, आईसीआर कोटे से आपकी ये पंद्रह परसेंट सीट यहाँ पर फुल हो जाएंगी। तो आईसीआर का कोटा जो है बिहार में, ठीक है, बिहार एग्रीकल्चर में आपका ये क्या हो जाएगा, ठीक है, पंद्रह परसेंट कोटा रिजर्व है। और सीट जो BCECE कोटे के लिए वो बता दिया गया कि किसकी किस कोटे के लिए कितनी सीट है यहाँ पर। तो ये कोटा लिखा हुआ है कि आप एग्रीकल्चर से होंगे तो दस सीट आपकी होगी, उसमें एस टी एस सी कितने होंगे देख लीजिए आप लोग, पिछड़ा वर्ग के लिए कितनी सीट है। तो ये यहाँ पर सारी चीज़ें लिखी हुई हैं, किसकी कितनी सीटें हैं, आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं कि कहाँ पर कितनी सीटें हैं। ये पंद्रह परसेंट यदि आप आईसीआर क्रैक करते हो तो उसके थ्रू भी आप बिहार में एडमिशन ले सकते हैं। S T S C O B C सब लोगों की, जिन लोग जो लोग विकलांग हैं उनकी भी सीट है, मिलिट्री से दिए हैं तो उनकी भी सीट है। तो ये सारी सीटें हैं आपकी, वो सीट भी आप देख सकते हैं। उसके बाद में ये कॉलेज है आपका, टोटल सीट है, कहाँ पर कितनी सीट है वो भी आपका इंग्लिश में लिखा हुआ है, आप ये भी बहुत शानदार तरीके से देख सकते हैं। इसके बाद में यदि हम बात करेंगे, ठीक है, आपका फार्मा वगैरह उसकी भी सीटें यहाँ पर दी गई हैं। अब कौन-कौन लोग एलिजिबल हैं, कौन-कौन सी संस्थाएं हैं, ठीक है, कौन-कौन सी चीज़ें एलिजिबल हैं, वो सारी चीज़ें यहाँ पर दी गई हैं आपके लिए, ठीक है, ये सारी चीज़ें दी गई हैं, ठीक है। मतलब क्या केवल वे ही आवेदक प्रवेश पा सकते हैं जो भारत के निवासी हों, जिनके माता पिता बिहार के हों।
बिहार के हों या बिहार के शरणार्थी हो, ठीक है, जो पहले कहाँ रह चुके हैं, झारखंड वगैरह में, ठीक है। देखिए बिहार या झारखंड के लोग ही इसके लिए क्या कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। जिनके माता पिता पहले बिहार में रहते हैं और ट्रांसफर झारखंड में हो गया, लेकिन अभी भी उनके पास में स्थायी निवासी बिहार का है या वो किसी कारण से वहाँ चले गए हैं, लेकिन अभी भी सारे डॉक्यूमेंट्स फॉर्मेलिटी नहीं हुई है झारखंड की और वो अभी भी बिहार के हैं, तो वो लोग इसे दे सकते हैं। जिनके माता पिता बिहार में पदस्थ थे, ठीक है, भारत सरकार के कर्मचारी या बिहार में स्थित भारत सरकार द्वारा संचालित कारखानों में काम कर रहे हैं, तो वो लोग इसे दे सकते हैं, ठीक है, ये भी दे सकते हैं। जिनके माता पिता दूसरे राज्य में रहते हैं लेकिन वो बिहार सरकार के कर्मचारी हैं, वो भी दे सकते हैं। मतलब बिहार का मूल निवासी प्रमाण पत्र तो आप दे सकते हैं। ये सब सब्जेक्ट हैं जिनके लिए यहाँ पर ये फॉर्म निकलते हैं। चार वर्षीय कोर्स है आपका doctor APJ Abdul Kalam women institute of technology में, ठीक है। इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी कर सकते हैं, कंप्यूटर साइंस एंड इंजीनियरिंग कर सकते हैं और बायो, ठीक है, बायो इन्फॉर्मेटिक्स आप कर सकते हैं। सारी चीज़ें दी गई हैं आपकी, ठीक है, ये शानदार चीज़ें आप पढ़ सकते हैं इसे। और अवेलेबल आपकी एप्लीकेशन यदि हम बात करें तो आपकी मिनिमम एज जो होना चाहिए वो सोलह वर्ष होना चाहिए। सिक्सटीन ईयर से यदि आप ऊपर के हैं तो ही फॉर्म भर सकते हैं, ठीक है। इसमें अपर एज लिमिट का कोई क्राइटेरिया नहीं है, आप जितनी बार चाहें उतनी बार फॉर्म भर सकते हैं, उसकी यहाँ पर कोई भी दिक्कत नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखिएगा। तो ये जानकारी थी, आप देख सकते हैं इस वेबसाइट पर आप जा सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में हम ये वेबसाइट दे देंगे, आप उस वेबसाइट पर जाकर देख सकते हैं। जैसे ही फॉर्म आएंगे सारी जानकारी हम बताएंगे, रिजल्ट से लेकर ए आपको बिल्कुल ए टू जेड सारी चीज़ें हम बताएंगे, आप देख लीजिएगा। ये पूरी जानकारी आप बिल्कुल स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं। परीक्षा केंद्र की भी हम लिस्ट बता देते हैं, परीक्षा केंद्र भी आप देख सकते हैं, ठीक है। तो परीक्षा जो होगी वो पाँच दिन पहले आपको बता दिया जाएगा, कब पेपर होने वाले, कैसे पेपर होने वाले, सारी चीज़ें आपको बता दिया जाएगा। पेपर यदि आप देने जाओगे तो आपको उसमें साफ साफ बोला गया है कि पेपर हिंदी इंग्लिश दोनों में रहेगा और आपको इसके लिए वॉल पेन लेकर जाना पड़ेगा, काला पेन आपको यहाँ पर जरूरी होगा, ठीक है, ब्लैक पेन ही आपको लेकर यहाँ पर जाना होगा। ये सारी चीज़ देख सकते हैं। प्रवेश पत्र आपको ऑनलाइन निकलेगा, हम जानकारी दे देंगे। ये आपके कॉलेज रहे जहां पर आप क्या कर सकते हैं, पेपर देने जा सकते हैं। सारी लिस्ट दी गई है कि भाई जिला कोड क्या है जहां पर आप फॉर्म भर सकते हैं, तो ये आपके जिले हैं, कौन कौन से जिले में आप पेपर दे सकते हैं, सारे जिले के नाम लिखे गए। जाति प्रमाण पत्र, सारे डॉक्यूमेंट्स आप बनवा लीजिएगा, ठीक है। सिर्फ दो ही राज्यों के बच्चे इसे पे, आ, आ, पेपर दे सकते हैं, ये सारी जानकारी दी गई है। इसके बाद में यदि हम इसमें और बात करें, ठीक है, कौन कौन सी चीज़ें हैं जो तो आप सब जानते ही हैं। अब हम कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट के ऊपर बात कर लेते हैं। फोटो वगैरह ये सब वो चिपका कर आपको देंगे, तो इस तरीके से आपको क्या करना पड़ेगा बच्चों, नेक्स्ट तैयारी करना पड़ेगा। तो आपको फॉर्म में कितने पैसे लगने वाले हैं वो भी आप यहाँ पर देख लीजिए, किसको कितने पैसे लगने वाले हैं, ठीक है। तो यदि आप क्या हैं, ठीक है, किससे पेपर दे रहे हैं, ठीक है, पीसीएमबी से पेपर दे रहे हैं तो आपको ग्यारह सौ रुपये के आसपास फॉर्म फिल करने में लगेंगे, ठीक है। यदि आप पीसीएमबी से दे रहे हैं तो पाँच सौ पचास रुपये लगेंगे आपको। तो ये सारी जानकारी यहाँ पर दी गई है, आप तैयारी में लग जाइए, जो भी और जानकारी लगेगी तो हम बिल्कुल आपको बताएंगे। ये तो सब ऑनलाइन वालों का काम है, ऑनलाइन वाले ही इसका काम करेंगे। तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए और मिलेंगे आप नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए thank you, thank you for watching this video, have a nice day. और जो भी जानकारी आपको ऐसी लग रही है और पूछना है तो आप कमेंट सेक्शन में जाकर कमेंट्स कर सकते हैं, ठीक है। आपके सभी जब कमेंट्स के रिप्लाई जरूर दिए जाएंगे। तो आशा करते हैं कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। ओके बच्चों, bye bye, take care and all the best for your exam.